आपको पता है कि 1947 में जब पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगते थे लेकिन अब टी-वी चैनल पर जो नारे चलते वे नजर आ रहे हैं वो ये है कि पाकिस्तान से जिंदा भागो चाहें इंडिया चले जी बिल्कुर ठीक नाने लग रहे हैं, वही चीज मैं आपको बताने लगा था, कि 1947 सम्तिंग जब हमारा पाकिस्तान अजाद हुआ, इंडिया से अंग्रेजु की गॉवर्मेंट थी, मैं कहा रहा हूँ, अल्ला ना करता, ऐसा होता ही ना, सारा पाक हिंद एक होता, आज आप आपको टमाटर 20 रुपे किलो मिलते, चिकन 1.500 रुपे किलो मिलता, पैट्रॉल 1.500 रुपे लिटर मिलता आपको, अब हमारी बदकिस्तमती नहीं है कि इतने अर्से के बाद हमें, मतलब, एक अल्ला पाग ने पाकिस्तानी मुलक दिया, जिसमें मुसल्मानों वाला सिलसले चाहिए, ना हमें इमरान खान चाहिए, कोई भी निजना मुशरफ भी नहीं चाहिए हमें, हमें सिरफ प्राइम मिनिस्टर मुदी चाहिए, जो इस मुलक के टेड़ों को सीधा करें, इस मुलक की मैशियत को उपर ले, दुनिया के पांचवे नंबर पे आ चुके हैं, मुदी कोई बुरा इंसान तोड़ी है, इंडिया के जो मुसल्मान है, वो 1.500 लिटर पेट्रॉल ले रहे हैं ना, 1.500 रुपे का चिकन इंडिया वाले ले रहे हैं ना, इंडिया के मुसल्मान, जब रात को आप अपने बच्चों की रोटी पूरी निना कर सकेंगे, आप क इंडिया के साथ हमारा कंपैरिजन है ही नहीं, किसी भी लिहास से नहीं है, वो इधर हैं, हम लोग इधर हैं, इस चीज़ को मानना चाहिए